दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में और आज हम बात करेंगे हमेशा की तरह NIFTY और BankNIFTY के बारे में, उसके लेवल्स के बारे में, ऑप्शन बायर या ऑप्शन सेलर जो है उनको जो लेवल चाहिए उसके बारे में कि कहाँ पे आपको मोमेंटम मिलेगा। जैसे हमने यहाँ पे 39,120 का लेवल दिया था और जहाँ पे मैंने कहा था कि हज़ार पॉइंट का टारगेट अचीव हो जाएगा और बीच में एक सबसे बड़ा हर्डल था 39,550 जो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। अब एग्जैक्टली उसी ब्लू लाइन को क्रॉस करने के बाद उनतालीस पाँच सौ को भी हमने क्रॉस कर दिया है। तो लगातार तीसरी बार BankNIFTY में हमारा हज़ार पॉइंट का टारगेट अचीव हो रहा है और NIFTY में जो 500 पॉइंट के टारगेट मैं देता हूँ उससे भी हम कई ज़्यादा आगे आ चुके हैं। तो खुशी होती है ये सब देख के, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लगता है मुझे कि मार्केट में एक डिप आना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आगे जो डिप आएगा वो बहुत बड़ा आ जाएगा। तो एक healthy correction, healthy profit booking अगर होता है तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ दोस्तों यहाँ से अगर कोई डिप आता है तो एक वो पैनिक वाला डिप होगा। और मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि अभी के लिए मेरा one of the favourite stock है वो है IRCTC। उसका मैंने सी दिया था सुबह 11 बजे। दोस्तों 11 बजे सी देने के बाद वो एक्टिव नहीं हुआ। अगर आप देखोगे तो ये हमारा प्रीमियम ग्रुप है जिसमें मैंने 11 बजे सी दिया था, लेकिन बाद में मैंने यहाँ पे 3 बजे एक अपडेट डाला था कि ये 20 तक पहुँच गया है। अगर आप लोगों ने ट्रेड लिया है तो आप बुक कर सकते हैं या फिर कल के लिए कैरी कर सकते हैं, मर्जी आपकी। अगले 5 मिनट में दोस्तों ये 37 नहीं 41 तक जाके आया। 17 पे मैंने दिया था, अगर मान लो आपने 19-20 पे भी लिया हो तो भी 5 मिनट में आपका पैसा डबल हो गया। ये पैसा उनका डबल हुआ है जिन्होंने इंतज़ार किया सही लेवल का। दोस्तों ऑप्शन बायर हो या ऑप्शन सेलर हो या फिर कोई भी ट्रेडर हो, उसको जो पैसा मिलता है वो इंतज़ार का मिलता है। वो इंतज़ार इसलिए करता है कि हमारा कोई लेवल एक्टिव हो जाए। अगर वो लेवल एक्टिव हो जाता है तो बिलीव मी उस लेवल पे मैं इतना एफर्ट लेता हूँ कि उस लेवल के बाद आपको एक मोमेंटम भी मिलता है। अब दोस्तों जिन लोगों ने 3 महीने से ज़्यादा का सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है उनके लिए मैंने ये अलग ग्रुप बनाया हुआ है। इसकी खासियत ये है कि अगर आपने एक बार 3 महीने या उसके ऊपर का ट्रेडिंग सब्सक्रिप्शन ले लिया तो आपको ये जो इन्वेस्टमेंट वाला ग्रुप है उसका लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा। और आपने सही सुना, अगर आप दोबारा रिन्यू करते हो, नहीं करते हो, एक साल बाद करते हो, जो भी करते हो, मर्जी आपकी है, लेकिन ये प्रीमियम ग्रुप का एक्सेस इन्वेस्टमेंट पिक्स का ये आपके पास हमेशा रहेगा। अब इसके बेनिफिट क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। अंबुजा सीमेंट मैंने दिया था 382 पे, ये चला गया 410 पे। अंबुजा सीमेंट के साथ साथ आपको यहाँ पे कुछ और स्टॉक्स मिलेंगे, जैसे मैंने हिंदुस्तान लीवर दिया था 2450 पे, ये पहुँच गया 2715 पे। 435 पे मैंने महिंद्रा लाइफ साइंस दिया था, ये चला गया 490 पे। उसके बाद मैंने यहाँ पे हैवल्स की बात की थी, जो हैवल्स की बात मैंने की थी तब ये था 1300 पे। अगर आप अभी देखोगे तो अभी ये पहुँच गया 1340 पे, तो जो रैली है अभी स्टार्ट हुई है। उसके अलावा मैंने रिसेंटली अभी एक स्टॉक दिया हुआ है जो मैंने आपको यूट्यूब पे भी दिया था और कई बार दिया है, वो मेरा one of the favourite stock है। उसके अलावा PEL की मैंने बात की थी जो 1906 पे था, ये 1980 पे चला गया। दोस्तों ये स्टॉक जो मैंने दिए अभी रिसेंटली दिए, आखिरी थर्सडे को मैंने ये स्टॉक दिया था और अगर आप देखोगे तो आज के दिन यानी कल के दिन सॉरी ये 1980 तक चला गया। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि इस ग्रुप में आपको थ्री टू फाइव परसेंट तक का प्रॉफिट बुक करने का मौका मिलेगा। और बाई चांस अगर आपने पार्शली बुक करके इसको होल्ड किया तो आप समझ सकते हैं आपका प्रॉफिट कहाँ तक जाएगा। दोस्तों इन्वेस्टमेंट ग्रुप की एक और खासियत मुझे पसंद ही आती है कि ये फेल सेफ वाला मेथड है। जो स्टॉक्स मैं आपको दे रहा हूँ वो हैवल्स है, टाटा मोटर डीवीआर है, उसके अलावा अंबुजा सीमेंट्स है, महिंद्रा लाइफ साइंस है, या फिर एक और स्टॉक था पीईएल। तो ये जो स्टॉक्स है इनमें कोई भी पेनी स्टॉक नहीं है। तो मान लीजिए हमारा गणित उल्टा हो गया या यहाँ पे कोई रैली डिले हो गया, टारगेट डिले हो गया, तो भी आपका पैसा जो है वो क्वालिटी स्टॉक में रहेगा और इसलिए उस इन्वेस्टमेंट ग्रुप की वैल्यू ज़्यादा है। अगर आपको उससे जुड़ना है तो एक ऑफर है आपके लिए जो मैं हमेशा आपके साथ शेयर करता हूँ। आपको ज्वाइन होना है नहीं होना है वो आपकी मर्ज़ी, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर यहाँ पे अगर ज्वाइन करते हो तो फ़ायदा आपका होगा। चलिए अब बात करते हैं NIFTY के बारे में विदाउट वेस्टिंग टाइम। दोस्तों NIFTY की अगर मैं वीकली कैंडल की बात करूँ तो हम बहुत ज़्यादा बुलिश है, डेली कैंडल में भी हम बहुत ज़्यादा बुलिश है, लेकिन ओपनिंग के बाद एक वक्त ऐसा आया था कि जब हम यहाँ पे एक गिरावट दे रहे थे, डेली के इंट्राडे का जो लो हमने बनाया था उसके नज़दीक भी आ रहे थे। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो हम यहाँ पे आ रहे थे इस जोन पे, और वहीं पे हमने सपोर्ट लिया, हम दोबारा ऊपर चले गए। तो मेरा ये मानना है दोस्तों कि अगर ये लो ब्रेक हो जाता तो कल के दिन गैप डाउन होने के चांसेस ज़्यादा थे और यहाँ से हम सत्रह सात सौ, सत्रह छः सौ तक जा सकते थे। अभी अगर मैं कल के ओपनिंग की बात करूँ तो आपको पता है पिछले तीन चार दिनों से एसजीएक्स NIFTY निगेटिव में जाता है और कल के मॉर्निंग में सेशन में ये पचास साठ पॉइंट गैप अप में ओपन होता है। अब दोस्तों इसलिए मैंने इसका बेवफा नाम रखा था, ये मजाक में रखा था। STOCK MARKET का जो हमारा ग्रुप है फ्री ऑफ कॉस्ट, उसमें हम इसकी बात करते हैं कि एसजीएक्स NIFTY पे हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। लेकिन अभी की अगर मैं बात करूँ तो हम सच में एक रेजिस्टेंस पे आ चुके हैं। ये रेजिस्टेंस अठारह हज़ार पे नहीं है, ये रेजिस्टेंस जो है वो पिछला जो स्विंग हाई हमने बनाया था वहाँ पे ये रेजिस्टेंस है। अगर आप देखोगे तो तीन बार यहाँ पे लगातार हमने इसको ब्रेक नहीं किया था। ये देखिए इस ट्रेंड लाइन को हमने ब्रेक नहीं किया, एक, उसके बाद दो और उसके बाद तीन। लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर हम अभी ब्रेक कर रहे हैं तो यहाँ पे पिछला जो हमारा स्विंग आए वो आता है अठारह एक सौ तीस या एक सौ पचास के आसपास, यहाँ पे ये वाला। तो मेरा ये मानना है दोस्तों कि ये जो स्विंग आया हमने बनाया, हो सकता है वहीं से हम नीचे आ सकते हैं अगर हम नीचे आते हैं तो। और अगर हम नीचे आते हैं तो उसके बाद जो हमारा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन होगा वो होगा सत्रह पाँच सौ, सत्रह छः सौ के आसपास। अगर यहाँ तक हम नीचे आते और फिर रिवर्सल देते तो जो मैंने प्रेडिक्शन किया था जब NIFTY सत्रह दो सौ पे था कि हम ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहे हैं, वो और भी मजबूत हो जाएगा। दोस्तों मार्केट अगर गिरता भी है तो भी वहाँ पे एक हेल्दी प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगा, वीक हैंड्स को बाहर किया जाएगा। और अगर यहाँ से हम दोबारा अप साइड में जाते हैं तो फिर ये रैली कंटिन्यूस रहेगी। लेकिन दिक्कत ये है कि अभी के लिए अगर आप देखोगे तो एक स्ट्रेट लाइन में, एक पैराबोलिक कर्व में आपको ये रैली दिखेगा। ये देखिए हम इस तरह से ऊपर जा रहे हैं। तो मेरा ये मानना है दोस्तों, कहीं ना कहीं अगर प्रॉफिट बुकिंग आता है तो ये अच्छी बात है। मैं एस जी एक्स निफ्टी की बात कर रहा हूँ, लगभग निफ्टी का भी चार्ट सेम ही है। ये देखिए यहाँ पे, तो इसकी मैं बात कर रहा हूँ। और मेरा ये मानना है दोस्तों, अभी के लिए अगर मैं लेवल्स की बात करूँ तो इमीडिएट हमारे पास जो रेजिस्टेंस है वो है 18,050 का। अगर आपको लगता है कि 18,050 हम क्रॉस कर देते हैं तो मेरा व्यू रहेगा 18,150 का। 18,150 यानी पिछला स्विंग हाई, उसके आसपास हम जा सकते हैं। हमारा जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है वो है 18,050, लेकिन हमारा जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है वो है 18,150। सिमिलरली अगर आपको नीचे कोई पी बाय करना है तो मैंने लेवल दिया था 17,900 के कंफर्टेबली ब्रेक होने का, वो लेवल है 17,870 का। मुझे कंफर्मेशन चाहिए 30 पॉइंट का, इसलिए मैंने वो लेवल दिया। और उसके बाद हम 80-100 पॉइंट नीचे जा सकते हैं। तो अगर आपको पी बाय करना है, अगर आपको शॉर्ट जाना है तो आपको एक कंफर्मेशन चाहिए, क्योंकि मेजर ट्रेंड अभी भी बुलिश है और इसीलिए मैंने यहाँ पे ये लेवल दिया हुआ है। 500 पॉइंट की जब मैं बात करता हूँ तब मैंने 17,200 का लेवल दिया था, उसके बाद हम वहाँ से ऊपर गए, हम 17,900 पे चले गए। अभी जो मेरा रिवाइज लेवल है वो है 17,755 का, वहाँ से हम लगभग 200-300 पॉइंट ऊपर आ चुके हैं। तो ये मैं कह सकता हूँ कि एग्जैक्ट 500 नहीं, कभी 700, कभी 800, कभी 200, कभी 300 पॉइंट का हमें टारगेट मिलता है, जो अभी के लिए तो अचीव हो गया। मेरा ये मानना है दोस्तों, अब आप लोग ये पूछोगे कि क्या हमने जो इन्वेस्टमेंट बाय किया हुआ है क्या हम उसे सेल ऑफ कर दे, पार्शियली प्रॉफिट बुक कर दे। तो मेरा ये मानना है दोस्तों, मेजर ट्रेंड जो है वो अभी भी बुलिश है। अगर मैं एक साल का व्यू आपके सामने रखूं तो अभी के लिए मैं आपसे ये कह सकता हूं कि एक फ्रेश ब्रेकआउट है, ये ब्रेकआउट रीटेस्ट भी हो सकता है और अगर ये रीटेस्ट होता है तो फिर उसके बाद जो रैली आएगी वहाँ पे आप बहुत कुछ मिस कर दोगे। लेकिन मान लो अगर उसको रीटेस्ट करने की बजाय ये सत्रह दो सौ, सोलह आठ सौ पे चला जाता है तो आपका पेशेंस और ज़्यादा टेस्ट होगा। इसलिए आपको अभी डिसाइड करना होगा कि आप अभी के लिए जो प्रॉफिट मिला है उसमें संतुष्ट है या नहीं। पर्सनली मैं पार्शियली बुक कर रहा हूँ और मैं उसको उसी प्रॉफिट को आगे 30-40% बुक करके आगे लेके जा रहा हूँ। मेरा जो एस I P है लॉन्ग टर्म का वो इंटैक्ट है, उसको मैं कोई चेंजेस नहीं कर रहा हूँ, उसको मैं डिसिप्लिन के साथ फॉलो कर रहा हूँ। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे bank nifty के बारे में। मैंने आपसे पहले भी कहा था निफ्टी कंपैरेटिवली ज़्यादा वीक है अगर गिरता है तो, और bank nifty में ब्रेकआउट आ चुका है। निफ्टी में अभी आया है, bank nifty में पहले से ब्रेकआउट आया हुआ है, इसलिए bank nifty ज़्यादा स्ट्रांग है। उनतालीस पाँच सौ पचास के ऊपर मेरा लेवल था, उसके ऊपर हम डेढ़ सौ पॉइंट जा चुके हैं। अभी के लिए मेरा मानना ये दोस्तों कि यहाँ से उनतालीस सात सौ पचपन अगर ब्रेक होता है तो फिर यहाँ पे आप उनतालीस हज़ार सात सौ का सी बाय कर सकते हो और मेरा यहाँ पे टारगेट होगा उनतालीस हज़ार नौ सौ पचास और उसके बाद चालीस हज़ार पचास का।
सॉरी चालीस हज़ार एक सौ पचास का। दोस्तों ये जो टारगेट आपको दिख रहा है, ये मैं आपको बता दूं कि अभी के लिए अठारह एक सौ पचास अगर निफ्टी में स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है तो चालीस हज़ार पचास या इकतालीस हज़ार पे, चालीस हज़ार पचास या चालीस हज़ार एक सौ पे bank nifty का भी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, जिसको हम यहाँ पे रिटेस्ट करके नीचे आ सकते हैं। डाउन साइड की अगर मैं बात करूँ तो उनतालीस दो सौ पचास का मेरा लेवल था, जहाँ तक हम आए नहीं। तो मेरा ये मानना है दोस्तों उनतालीस, अगर आपको पी बाय करना है, अगर आपको सेल साइड में जाना है तो आपको एक कंफर्मेशन चाहिए और वो आपको तब मिलेगा जब हम इस लेवल को ब्रेक करेंगे। यहाँ पे आप उनतालीस पाँच सौ का पी बाय कर सकते हो और टारगेट होंगे उनतालीस तीन सौ पचास, उनतालीस दो सौ पचास, यानी सौ पॉइंट की मैं बात कर रहा हूँ, या फिर हम उनतालीस हज़ार के नज़दीक चले जाएंगे। अभी के लिए मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है अपसाइड के लिए, लेकिन हो सकता है अगर कोई डीप आए तो वो डीप जो है, जो भी डीप आएगा वो अड़तीस हज़ार के आसपास, अड़तीस पाँच सौ के आसपास, और निफ्टी का जो डीप है वो सत्रह छः सौ के पास जब तक रुका हुआ है या फिर उसके ऊपर है तब तक मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई दिक्कत है। गैप अप या गैप डाउन की मैं बात करूँ तो मुझे लगता है कि बहुत जल्द एक ऐसा दिन आएगा कि जब हम या तो गैप डाउन खुलेंगे और वो गैप डाउन बाय हो जाएगा, या फिर हम गैप अप में खुलेंगे और वो गैप अप जो है वो सोल्ड हो जाएगा। वो एक बार होना चाहिए अगले वीक में या फिर कल, ये मेरा मानना है। अगर ये होता है कल के दिन तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वीकली जो ट्रेंड है वो अभी भी बुलिश रहेगा, अनलेस हम इस वीक का लो ब्रेक कर दे, जो कि बहुत कम पॉसिबल है कि उतनी बड़ी गिरावट हमें कल देखने को मिलेगी। लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, मान लीजिए अगर हम यहाँ से गैप अप में खुल के फिर से ऊपर जाते तो मुझे लगता है कि हम ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहे हैं without any break, without any speed breaker. तो ये मेरा व्यू है। जैसा मैंने पहले भी कहा, ब्रेंट में मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत है। सीधा साधा चार्ट मैंने बनाया था दो ट्रेंड लाइन के साथ, वहाँ से हमने ब्रेकआउट दिया, हम 87, 88 पे जा रहे हैं। 85 को अगर हम ब्रेक करते हैं तो हम 70 पे चले जाएंगे। यूएसडी के बारे में मैंने बात किया था, 80.5 पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जब हम 78 पे थे, और वही 80.5 को हम क्रॉस नहीं कर पा रहे लगातार 3-4 वीक्स है। तो वो 80.5 जब तक क्रॉस नहीं होता तब तक मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। अभी के लिए अगर मैं चार्ट की बात करूँ तो हमारा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस 80 पे ही अटका हुआ है, तो मुझे लगता है डॉलर से तो कोई दिक्कत नहीं होगी। ये जो ट्रेंड लाइन की मैं बात कर रहा था, ये अब आप देखोगे दोस्तों डाउ जोन्स जो है वो अब जाके इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है, लेकिन अभी भी एक दिन बाकी है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये जो शूटिंग स्टार है ये अगर चेंज हो जाता है और यहाँ से कोई बाइंग आती है तो हम ऊपर जा सकते हैं और फिर डाउ जोन्स में नए ऑल टाइम हाई की तरफ जा सकते हैं। लेकिन ये जो रेजिस्टेंस है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि ये मल्टी ईयर वाला ट्रेंड लाइन है। इसको हमने पहले भी क्रॉस किया था, उसके बाद हम छत्तीस हज़ार तक जाके आए थे डाउ जोन्स, और उसके बाद हम नीचे भी गए। तो अभी के लिए ये कैंडल जो बन रहा है ये बहुत क्रूशियल रहेगा। अगर ये ऊपर जाता है तो ग्लोबल मार्केट से इंडियन मार्केट को कोई दिक्कत नहीं होगी।
अब बात करते हैं स्टॉक्स के बारे में। हैवल्स की मैं आपके सामने बात कर चुका हूँ, बहुत बार बात कर चुका हूँ। दीपक नाइट्रेट की मैंने बात की थी जब ये दो हज़ार रुपये था। टाटा मोटर और डीवीआर की मैंने बात की। अदानी की बात मैं सोलह सौ रुपये से आपके सामने कर रहा हूँ। आपके सामने करते करते मैं बोर कर रहा हूँ आपको, लेकिन जिन लोगों ने उस प्राइस पे बाय किया था सोलह सौ सत्रह सौ पे, उनका पैसा ऑलमोस्ट डबल हो गया। और वो भी सिर्फ मुझे लगता है चार महीने में, तीन या चार महीने में। तो कौन सा ऐसा बिजनेस है दोस्तों जहाँ पे आप घर बैठे बैठे अपने पैसों को डबल कर रहे हो तीन चार महीनों में। तो अदानी में अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हो तो अभी के लिए बेस्ट टाइम है आपके पास, क्योंकि मेरा ये मानना है कि जिसका आर एस I ninety two पे चला गया है वो कहीं ना कहीं आपको डिप ज़रूर देगा। अगर डिप आता है तो वन वे डिप आएगा, हेवी डिप आएगा, लेकिन ओवरऑल स्टॉक में मुझे कोई दिक्कत नहीं लग रही है तब तक जब तक हम दो हज़ार आठ सौ या दो हज़ार चार सौ के ऊपर हैं। एक बात याद रखिए दोस्तों, जो स्टॉक आपके चार महीने में पैसे डबल कर सकता है वही स्टॉक एक एक वीक में लगभग thirty forty percent thirty forty percent की गिरावट भी दे सकता है। तो मेरा ये मानना है कि यहाँ पे अगर आपको प्रॉफिट बुक करना है तो आप कर सकते हैं। अब बात करेंगे स्टॉक्स के बारे में। सबसे पहला स्टॉक जिसकी मैंने बात की है आईआरसीटीसी। अगला लेवल क्या रहेगा दोस्तों? मेरा ये मानना है कि आईआरसीटीसी में एक ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट मुझे दिख रहा है और मेरा जो लेवल था पहले वो था 850 का, जहाँ पे मुझे लगा था कि ये अगर क्रॉस करता है 850 को तब एक बड़ी रैली आएगी। लेकिन अभी के लिए अगर मैं बात करूँ तो इसने और गिरावट दे दी, उसके बाद वो ट्वेंटी ई में थोड़ा सा नीचे आ गया और अभी जाके इसने ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया हुआ है। अगर आप देखोगे तो ये देखिए यहाँ पे, तो ये जो ब्रेकआउट है ये काफ़ी अच्छा खासा ब्रेकआउट है और मेरा ये मानना है कि यहाँ से आईआरसीटीसी बहुत जल्द, ये मैंने आपको 680 पे भी दिया था और मैंने कहा था कि जब 700 क्रॉस करेगा कंफर्टेबली तो उससे भी डबल स्पीड में ये 800 तक जाएगा और जब 800 पे जाएगा तब इसका जो रियल पोटेंशियल है बुल्स का वो टेस्ट हो जाएगा, क्योंकि ये प्रीवियस स्विंग आए ये 818 820 पे और ये क्रॉस होता है तो फिर हम 1100 पे चले जाएंगे। लेकिन अभी के लिए जो लोग ट्रेड करना चाहते हो 722 का लेवल अगर ब्रेक हो जाता है 722, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे आप बाय कर सकते हो, आईआरसीटीसी में ट्रेड ले सकते हो। अगर आपको कोई डिप मिलता है तो आप इसको कैश में बाय कर सकते हो, लेकिन मैं आपको बता दूं इसके लिए थोड़ा सा पेशेंस भी टेस्ट होगा क्योंकि टारगेट बहुत बड़े हैं। अब दोस्तों एक और स्टॉक है जो मैं रियल एस्टेट के लिए वैसे तो रिकमेंड नहीं करता, लेकिन इसमें एक शॉर्ट टर्म के लिए ब्रेकआउट आया हुआ है, इसकी मैंने बात की थी पहले। और अगर आप देखोगे यहाँ पे तो मुझे ऐसा लगता है कि वीकली ट्वेंटी ई एम ए को भी इसने ब्रेक किया। मेरा ये मानना है ये पोजिशनली सौ रुपये तक जा रहा है। 84 का इसका एक रेजिस्टेंस था, लेकिन मुझे लगता है उसको ये क्रॉस कर देगा क्योंकि इसका जो असली रेजिस्टेंस है वो आता है 98 99 पे। ये स्टॉक पोजिशनली ऑल डिप्स के साथ, अप्स एंड डाउन्स के साथ 98 100 की तरफ जा रहा है। तो शॉर्ट टर्म के लिए अगर आपको प्ले करना है तो आप इसको प्ले कर सकते हो, लेकिन मेरा ये मानना है लॉन्ग टर्म के लिए मैं इसको बाय करने की सलाह नहीं दूंगा। उसके बाद एक और स्टॉक है जिसकी हमने बात की थी, आपको याद हो गया याद हो गया होगा कि मैंने यहाँ पे इसके वॉल्यूम की बड़ी तारीफ़ की थी और मैंने कहा था कि जिस ब्रेकआउट में इस तरह का वॉल्यूम हो वो एक्चुअली में टेक्स्ट बुक ब्रेकआउट हो गया। और उसके बाद यहाँ पे जो ब्रेकआउट हमें मिला है, अगर कोई डिप मिलता है 120 122 पे तो आप बाय कर सकते हो। हो सकता है हम 170 180 तक चले जाए, लेकिन अगर वहाँ पे ब्रेकआउट देते तो फिर ये जा सकता है 300 तक भी। फिलहाल तो मैं सिर्फ 170 180 की बात करूँगा। नवनीत पहुँच गया 133 पे ये, लेकिन इसने जो हाई लगाया था वो है 141 का। दोस्तों एक स्टॉक है जिसका नाम है जिंदाल स्टेनलेस JSL, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे जो लाइन मैंने पहले ड्रॉ किया था, आपको याद होगा मैंने एक सपोर्ट का लाइन ड्रॉ किया था और यही लाइन पे अभी उसने एक रेजिस्टेंस लिया हुआ है। और अगर आप इस लाइन को ठीक से देखोगे वीकली चार्ट में तो आपको पता चल जाएगा एग्जैक्टली उसी लाइन पे हमारा वीकली 20 EMA का रेजिस्टेंस भी है। ये देखिए यहाँ पे, तो अगर हम इसके आसपास जाते हैं कल तो मुझे ऐसा लगता है कि जब ये रेजिस्टेंस क्रॉस हो जाएगा तो उसके बाद हम यहाँ से जा सकते हैं लगभग 170 180 पे। जिंदाल स्टेनलेस स्टील अभी के लिए इसमें कोई ब्रेकआउट नहीं आया, या फिर मैं ये कह सकता हूँ कि जो डेली कैंडल बना है उसमें उतना प्रॉमिसिंग वॉल्यूम नहीं है जो मैंने नवनीत में देखा था। वॉल्यूम खराब नहीं है लेकिन प्रॉमिसिंग नहीं है और हम जस्ट रेजिस्टेंस पे क्लोज हुए, अभी इसको ब्रेक करना बाकी है। तो 138 के ऊपर जब हम क्लोजिंग देंगे 138, तो हम 160 170 तक जा सकते हैं JSL में। आखिरी स्टॉक जो एफएनओ में भी है और जो निफ्टी पे बहुत ज़्यादा उसका वेटेज भी है, तो इसका मूवमेंट बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। निफ्टी फाइनेंस में बहुत ही बड़ी गिरावट आ गई थी और इस स्टॉक ने बहुत ज़्यादा कंसोलिडेशन देख लिया, लेकिन फाइनली अब जाके इसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया हुआ है। अब ये ब्रेकआउट को फिलहाल तो ये प्रोटेक्ट कर रहा है, लेकिन मेरा ये मानना है कि आप कैश में बाय करना चाहते हो तो आप अभी बाय कर सकते हो, और सेकंड बाय आपका जितना 7100 के नज़दीक होगा उतना अच्छा होगा। और मान लीजिए किसी भी दिन जब ये 7650 को क्रॉस करेगा तब इसमें बड़ा ब्रेकआउट आएगा 7650। अभी के लिए अगर आपको ट्रेड लेना है तो फिर मैं आपसे कहूँगा कि 7430, 7430, ध्यान रखिए इस लेवल को दोस्तों। अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो मेरा ये मानना है कि यहाँ पे ये देखिए ये वाला जो लाइन है इसको हम टच कर सकते हैं। ये मैं ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, यहाँ पे हम टच कर सकते हैं। हो सकता है हम यहाँ से बाउंस बैक ले, हो सकता है हम थोड़ा सा इसके नीचे जाके फिर बाउंस बैक ले, लेकिन आपको एक मोमेंटम जरूर मिलेगा अगर हम 7430 को ब्रेक करते हैं। अगर मान लीजिए हम ऊपर जाते हैं तो मैं आपसे कहूँगा 7500 का पहला रेजिस्टेंस है, लेकिन एक्चुअली में जो रेजिस्टेंस है वो है 7600 का। वो जब ब्रेक हो जाएगा तो हम इस पिछले वीक के हाई के नज़दीक चले जाएंगे। पोजिशनली अगर मैं बात करूं दोस्तों तो बजाज फाइनेंस बहुत ज़्यादा बुलिश है, बिल्कुल निफ्टी की तरह इसमें भी ब्रेकआउट आ चुका है और निफ्टी फाइनेंस ऑलरेडी बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यूड है। अगर सब कुछ सही रहा तो मुझे ऐसा लगता है, सही यानी मान लीजिए कोई एक परसेंट की पॉसिबिलिटी है जिसमें कोरोना आ गया या वॉर हो गया या रिसेशन आ गया या कुछ भी ऐसा हो गया तो हो सकता है टारगेट डिले हो जाए, लेकिन मेरा ये मानना है बड़ी आसानी से इसी साल में आप बजाज फाइनेंस को पाँच डिजिट में जाते हुए देखोगे। पाँच डिजिट यानी मैं सिर्फ पाँच परसेंट की बात कर रहा हूँ, उसके ऊपर अगर हम जाते हैं तो और भी अच्छी बात है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है इस ब्रेकआउट के हिसाब से इस साल में इसको पाँच डिजिट तक जाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, अनलेस कि कोई बहुत बड़ा फॉल आ गया NIFTY में तो टारगेट डीले हो जाएगा। और हमारा जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा सात हज़ार एक सौ का, तीन सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस, तीन हज़ार पॉइंट का टारगेट, और उसके लिए टाइम फ्रेम भी बड़ा है, चार पाँच महीनों का टाइम फ्रेम है। तो ये सारे स्टॉक्स है, इसमें इंडिया बुल रियल एस्टेट और नवनीत की मैंने बात की थी, जो मैं लॉन्ग टर्म के लिए सलाह नहीं दे रहा हूँ। अदानी के लिए मैं कहता हूँ कि प्रॉफिट बुक कर लीजिए, अच्छा खासा सुनहरा मौका है। अगर आप बुक नहीं करते हो तो फिर बाद में रिग्रेट करोगे, क्योंकि कोई एक न्यूज़ आ जाएगा, एक ट्रिगर आ जाएगा जिसकी वजह से सेल ऑफ आ जाएगा और जो वीक हैंड्स है वो वहाँ से निकल जाएंगे, और सेल ऑफ जो आएगा उसके बाद फिर टाइम लगेगा दोबारा अपसाइड देने के लिए, तो कंसोलिडेशन होगा। और एक स्टॉक की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो जाते जाते एक और मैं स्टॉक की बात करता हूँ, वो है कैनफिन होम्स। दोस्तों कैनफिन होम में मुझे कप एंड हैंडल दिखता है और इसका चार्ट भी हमारे दोस्त थे उन्होंने शेयर किया था, और यहाँ पे उनकी उनका ही जो चार्ट है वो मैंने अपने ग्रुप में डाला था, और ये चार्ट बिल्कुल सही चार्ट उन्होंने बनाया हुआ है, एक परफेक्ट चार्ट है। तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे इसको भी हम प्ले कर सकते हैं। ये रहा यहाँ पे कप और ये रहा इसका हैंडल। लेकिन मेरा ऐसा मानना है दोस्तों 650 जब ब्रेक होगा तब जाके एक असली ब्रेकआउट आएगा, क्योंकि ये बन चुका है यहाँ का पहले का स्विंग आए। उसके बाद हम जा सकते हैं यहाँ तक 687, 690 तक, और जो एक्चुअल में ब्रेकआउट आएगा वो तब आएगा जब 700 को ब्रेक करेंगे। कप एंड हैंडल की अगर मैं बात करूँ, सिर्फ कप एंड हैंडल की, तो मेरा ऐसा मानना है 780 या आठ आठ सौ का टारगेट है इस स्टॉक में मेरा। और जिसका अगर मैं टाइम फ्रेम की बात करूँ, टाइम फ्रेम कैसे निकालते हैं, पैटर्न का टारगेट कैसे निकालते हैं, ये मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अगर ये, अगर आपको ये आइडिया नहीं है तो आप हमारा जो प्लेलिस्ट है उसको देख सकते हैं। मुझे नहीं लगता दोस्तों कि एक ही प्लेलिस्ट में आपको इतने सारी चीज़ें एक साथ मिलेगी, जो काफ़ी सिंप्लीफाइड तरीके से, काफ़ी एग्जाम्पल के साथ, strategies के साथ, लिमिटेशंस के साथ, फोटोज़ के साथ सब कुछ मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। उसमें एक लेसन नंबर 12 में चार्ट पैटर्न की मैंने बात की है, और वो चार्ट पैटर्न मैंने उन स्टॉक्स पे ड्रॉ किया है जहाँ पे वीडियो बनाते वक्त ब्रेकआउट आ रहा था। तो यहाँ पे जो कप एंड हैंडल का मुझे लगता है कि जो टारगेट आ रहा है वो यहाँ से, ये नेकलाइन से अगर मैं नीचे की बात करूँ तो यहाँ पे आता है डिफरेंस कुछ दो सौ पॉइंट का, तो मुझे लगता है एटलीस्ट डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट हम ऊपर जा सकते हैं यहाँ से। और अगर आपको ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बाय करना है तो मैं ये कहूँगा कि या तो 650 का वेट कर लीजिए, या फिर 634 पे जाने के बाद अगर वो लेवल ब्रेक हो जाता है तो थोड़ा सा एक क्विक ट्रेड ले सकते हैं, लेकिन एक्चुअल ब्रेकआउट 650 के बाद आएगा। So that's it for today. Thank you so much guys and thank you for your time.